जै मातादी दोस्तों मैं रितु सुकला आपका अपनी रसोई में स्वागत करती हूँ आज मैं आपके लिए बहुत ही आसान तरीके सर बहुत ही टेस्टी मैगी की रेसिपी लेकर आई हूँ जिसमें मैं प्याज आलू और मटर डालूंगी और आप देखिए कितना टेस्टी बहुत चोटा सा वीडियो दोस्तों इसने पूरा देखिएगा यह मैंने कड़ाय में सर्सों का तेल डाला है आप अपने पसंद की किसी भी तेल में बना सकते हैं यह मैंने एक हरी मिर्ज डाली है आप अपने अनसार तिखा रखिए गैसे यह मैंने आलू प्याज और मटर क बनाईगा दोस्तों बहुत टेष्टी लगता हैं और वीडियो में लाश्ट तक बने रहिए गाँ और देखिएया किस तरीके से बनकर तैयार होते हैं यह मैं अदरी ऑफृत older 200 हुआ हम इस तरीके से पकाना है oh कि या कि दोस्तों इसमें मैं नमक डाल रही हूँ मैंगी के मसाले में नमक होता है इसलिए मैं बस ऑलु मत्र में जетना नमक जाएका उतने ही डाल रही हूँ यह मैंने ऐी इसमए चोटे ग्लास से तीन घ्लास पानी ली है क्यूंकि एक पैकेट मैगी मैं देर्ड कप पानी चाता था है이다 क्या did you make music या यह मैं को है । यह कि दोस्तों अब आम इस में डाल देंगे और हम इस अच्छी तरीके से पकाएंगे यह देखिए दोस्तों मैंने इसे ढग दिया है दोस्तों अगर आप हमारी चैनल पर नए आए तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दिजेगा लाइक किजेगा कॉमेंट करके बताएगा हमारी रेसिपी आपको कैसी लगती है यह मैंने इसमें आदे चमच हल्दी डाली है औ तो आप पर जरूर से ट्राइब कीजेगा अभी मतर का सीजन है थंडी में बहुत अच्छी मतर मिलती है और मतर के साथ मैगी बहुत अच्छी लगती है तो देखिए किस तरीके से बनकर तयार हुई है दोस्तों हमारे पूरे वीडियो को देखने के लिए धन्य बाद आगे किसी और अच्छी सी रैसेपी के साथ आपसे मिलेंगे तब तक के लिए आप इसी तरीके से मैगी बनाएगे और ठंड में गरम-गरम खाएगे मेरा बच्छा मुझे बहुत परशान कर रहा है तो मैं उसे मैगी देती हूँ जैम आता दी दोस्तों कर दोस्तों